हेलो फ्रेंट्स वेल्कम बग टू माई चैनल फ्रेंट्स आज की इस वीडियो में फ्रिंका चोपडाई स्टाइल इस ट्रांस फ्रेंट बुलाउच की कटिंग इस वीडियो में सिखेंगे इसे आप सोल्डर पर बनाएंगे फ्रेंट्स तो चलिए सुरू करते हैं देखिए यहां पर हमने 1.5 मीटर की निटली है और यह हमारी 80 सेंट्र मीटर की लाइनिंगे फ्रेंट्स तो हम लोग सबसे पहले अपने पार्ट की कर्टिंग पेपर पर करेंगे इससे मारे कपड़े की बचत हो जाती ही मारे कपड़ा वेश्ट नहीं जाता है तो देखिए दनी पेट पर ले लिए वहां पर हमने अपनी लंबाई तेरा इंच रखनी है एक इंच मायनगा प्रसी करें चाहँ लूदु या नहीं साथ इंच लिया है अर्मने छेश्ट हमारा चौतिजस को चथा है अमने साधे आथ इंच लिया है और दिकें अन्य कमर हमारी two-part सेंट को मार कर लेंगे यह मारी फिटिंग की लाइन रहेगी और देखिए एक लाएन रहेगी अर्यान दो हमारी कमार है वहार से एंची डेप को रखेंगे कीॆ हाफर कर लेंगे और दिखी अपने की लंबांव्य मं प्ने कर लिए की लिए काओर प्सक्रय लेगे किंक से टक्स की मार्किंग कर लेंगे है और यहां पर तरन से मारे आहं जो नहीं आता है इस तरह से करके यहां पार को नहीं करेंगे तरह से और य्यकर करेंगे अब देखिए तो सूटरा पेपर लेते हैं इस पर अपने फ्रणड पार्ट के गरतिंग करेंगे तो यहां पर देखिए अपने बैक पार्ट को आश्टी उतार लेना है अब सबसे पहले अपनी गहराई का मार्क लगा लेते हैं आप चाहे तो फ्रंस इस गहराई को सिराई करते समय कट कर सकते हैं प्रिंसेस कट वाले पार्ट को जोइन करने के बाद हमने देखिए याँ पर इस तर से मा कर लेना है और यहां पर देखिए इतना आपका फ्र practically क्रास आए उसकी कोडिंग आप इस पर यहुत्स क्रणij देचhy अब यहां पर कज़ू Weekly करेंगे क्मर 28 regnia उसका चंव इंडियोगे साती इंचच और जितना कहते हैं हमारे कमररों चेस्ट में डिफरेंश दो इंच के लिए दे निकाल देगें जो बचता है हुसे फॉन्ट की डॉट के लिए रिंवारव हुटे है हम्हारे हि PP6 का यहीं इंच को यहीं डिवाइड करेंगे दो इंच के ड थेंच मांदिनेवा दोइनगी और यहां पर देखें पर हम हाफ इंच मेंशन लेंगे और इस तर कर लेंगे इतना हमारा एक्ष्ट्रा कप्डरा आएगा इसमें मेंकरम कर लेते हैं तो हमकर पर अबीम्हाइ सवाज इंच पे हाफ इंच में माजन लेंगे तो पॉन्ने दस इंच में देखिए टक्स की लाइन को मार्क करना है और टक्स की चोड़ा हुआ यहां यह पे 3 लिया ले लेना है नीचे की सब्सक्राइब 3 इच लेंगे और इस लान को दिख़ी से मार्क करेंगे मोद पूर्धको क्या अज़िए यहीं ऍपल सकरता की लिए इसट्रा लगा लेते हैं ब्रावलड ये ऐखी दीखीStand कश एक्राइब डेते हुए हम अपना से बनाएंगे ड़ॉंग का टेंस का फेंस के पास न्यांक बांगे मार्क लगाएंगे कुछा इस थरा से और उप्रत्न साढ़्धा 3 इंच साढ़्धा थीर इंच लेंगे फ्रेंस साढ़्धा तीन आशाब स सकते हैं और देखिए यहाँ थीर आज बनाएंगे समत्फे ए मिलया है 1-2-5 इंच लंबाय भी लेघी इस तरह से और देखि लाउंड सेव देना है जैसे हम अ अ धुरह में सेब दे थे हैं कि और यहाँ पर देखिए फस हाफ इंच हमने लेंद को एक्ष्ट्र लेना है इस तरह से हाफ इंच बढ़ा को आप अब देखिए अपना बैक पार्ट लेंगे बैक पार्ट में मिने तीरची मार्किंग की ते इसको कट कर लेंगे और यहां पर देखिए इस तरह से बैक पार्ट को रखेंगे अपने बैक पार्ट के मार्किंग के कॉर्डिंग ही अपने फ्रेंट पार्ट के मार्किंग कर लेंगे ताकि मारा दोनों पार्ट एक्कोल हो जाया देखिए इस तरह से और देखिए आगे की साइड मारा थोड़ा सा कपड़ा ज्यादा था सिप्म को आधा इंची एक्स्टा लेना है अब देखिए इसकी कटिंग कर लेते हैं मार्किंग के कवर्डिंग यह देखिए फ्रेंट्स अब टक्स को लग कर लेते हैं हाफ इंच बने जो स्टोर को जुखा इसको कट कर लेंगे लेखिए फ्रेंस इस तरह से पनी कट्रियां पर जॉइन करेंगे और जोपिंग कर आएंगे इसलिए यहाँ इंच कपड़ा एक्स्टा लिया था फ्रेंस और देखिए इस तरह से आप सोल्डर वाले पार्ट को प्र आएंगे देखिए इस तरह से बैक पाट का गला आप चाहिए तो इतना बड़ा भी रख सकते हैं आप अपने कोडिंग से बड़ा चोटा कर सकते हैं यहां पर हमने 8.5 इंच लिया है गले को गले की लेंथ को और देखिए इस तरह से राउंड सेफ देते हैं इसको हम मर्क कर करेंगे अ, और देखिए फ्रिए मां भी एंच गले के चोड़ा लेन गे और दो इंच इसकी लंबा एंगे फ्रम्स गले की आप चाहिए तो दो या तीश अपने कोड्यट हसकते हैं इस तरह से इसे हम बाइ कोपेन पे बनाएंगे फ्रेंगे तो देखिए इस तरह से करके हमने फ्रंट और बैक की कटिंग कर लिए और जो हमने गले का सेफ दियस को कट कर लेते हैं और मार्क कर लेंगे फ्रेंगे यह मारा फ्रंट का पार्ट आएगा और यह बैक का इस तरह से हमने पेपर पे कटिंग कर ली है अब यह जो मारा पार्ट गले का निकला है इसे हमारा पेपर पेपर पे कट करेंगे और एक्स्ट्रा पेपर लेते हुए मार्किंग कर लेंगे तो देखिए पहले हमने आई स्टीज मार्किंग के कोर्डिंग सेफ बना लेना है सेवके कोडिंग मार्किंग कर लिए निया है प्रेंज हम सबाद इंच मार्जन लें देखो ही को इस से光 को दूसरी साट शाड लेंगे इस से व फ्रिल लागांके प्रांगे कि हमको इस तहर से मार्किंग कर यह लीनिए है इसी तर से हम आपने अपने उल्य इंच इस तर कंग करकू कर लें कि और देखेए, सवा सवा इंच पर इस तरह से मार्किंग करके, एक्षा कप्डदा लेंगे, एक्षा पेपर लेंगे, फ्रेंड्स, इसी पेपर पर रहकरेम को और निटकी सिलाई करने होगी, जो फ्रिल बनाएंगे खया हैं तो इस तरह से नहीं रहों संपड़िया को देघिए देखी बन सकहरित हैования फ्रेंट के लिए पपर के लिए ठीसिर जुवे हुक्त दोसरे सेड़ तरह में मार्क उतारं ल्यते हैं इस सक में इंगी एकष्टाइर लीए है इस तरह से है कि अब देखिए फ्रंस सेंटर सेश को हम अलग करेंगे कि यह मारा बाय कॉप पिन रहेगा इस तरह से इसको हम अलग कर लेंगे देखिए फ्रंस हमने यहां पर फ्रंट और बैक दोनों की खले की मार्किंग एक्स्ट्रा बढ़ाते हम ले ली है अब हमें इसकी जरूरत नहीं बइक एक दिब्वेटर की करने अब देखियों सारे पेपर की कटिंग के कपड़े पर मानीग को नट आहिम निक इस नहीं नमक्यक्टे है इसे मार कप्ड़ा सेफसे बच गया है क्षेल कपड़ा खराब नहीं हुआ है कि अ पार्ट के 어딨 है और इसे अपने नेके कट करम डिए इसके कर साने करेंगैं इसके क्पड करेंगे हैं extraordinarily कि भूख कि लिए 1 फो देखिए उस्लीब के लिए 3 इन्च है यहां पर 2 इन्च ले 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 लेना है और वे चोड़ाई हमने ले लिए तो आधिए 8 इन्च ले लिए लिए इस तरह से अब यह पर देखिए 20 इंच कम करेंगे और अधिक से अधी मार्किंग से हम 2 इंच ऊस्ट पर लेंगे के किसम को प्रफिअ करदें और मिला लेना है अब किस्कों कि कट में कर लें आ इस तरह से अब उसको खोलेंगे और जो पार्ट मारा सामने की साइड आएगा उसमें घहराई दे दीगे आप चाहे तो स्लिप कैसा लगा कमेंट करके जरू बताएगा मेडियो को लाइक और शेर भी कर लिजेगा चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा वन बिल आइकन को पेस कर दीजेगा थैंक यू